हेलो दोस्तों, आज हम क्लास टेन का एक मैथ करेंगे जो कि statistics चैप्टर का है। क्वेश्चन है मेरा, for the following distribution class zero five five ten ten fifteen fifteen twenty frequency इतना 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 दिया हुआ है। तो इसको इस फॉर्म में लिख लिए, क्लास फ्रीक्वेंसी और सी एफ निकालना है। सी एफ मतलब होता है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। हमसे पूछ रहा था the sum of lower limit of the median class, इसमें जो मीडियन क्लास हो उसका उसका lower limit and the modal class का लोअर लिमिट का सम पूछ रहा है। तो आइए करते हैं। यहाँ देखिए जीरो से फाइव फ्रीक्वेंसी टेन है। सी एफ कैसे निकालते हैं, फ्रीक्वेंसी लिख देते हैं, पहले वाला फ्रीक्वेंसी जो है वो लिख दिए। अब क्या करते हैं, सेकेंड फ्रीक्वेंसी और ये सी एफ दोनों का सम यानी कि ट्वेंटी फाइव, फिर ये वाला फ्रीक्वेंसी और इसका सम ये हो जाएगा फाइव टू सेवन और थ्री थर्टी सेवन, और इसका और इसका सम हो जाएगा सेवन और फिफ्टी सेवन, और फिर इसका इसका सम हो जाएगा nine seven six six sixty six. एक बात याद रखिएगा, इस टोटल का सम यानी कि सिक्सटी सिक्स होगा का इसका लास्ट वाला जो होता है सी एफ उसके बराबर होता है। अगर बराबर नहीं है ये दोनों तो समझिए कुछ गड़बड़ी हुआ है कैलकुलेशन में। ठीक, ये आ गया। अब फ्रीक्वेंसी का एवरेज, जैसे frequency sixty six N by two होता है, यानी कि फ्रीक्वेंसी एन जितना सम आया है sum of frequency by two करते हैं तो इससे जो आता है थर्टी थ्री। अब ये देखते हैं थर्टी थ्री इसमें से ये सी एफ वाला में थर्टी थ्री किसके पहले आता है, तो थर्टी थ्री ये सेवन थर्टी सेवन के पहले आता है और ट्वेंटी फाइव के बाद आता है, तो थर्टी सेवन के पहले आता है, जस्ट पहले जो आएगा उसी के वो ये। अब इस क्लास को हम मान लेंगे मीडियन क्लास, ये हो जाएगा मेरा मीडियन क्लास, मीडियन क्लास इसको बोल देंगे। अब मीडियन क्लास निकल गया। अब हमको क्या चीज़ निकालना है, मॉडल क्लास। मॉडल क्लास कैसे निकालते, बस सिंपल है। मॉडल क्लास के लिए हम देखेंगे फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा कौन सा फ्रीक्वेंसी, यहाँ ट्वेंटी है तो ये वाला क्लास हो जाएगा मेरा मॉडल क्लास। और लोअर लिमिट अपर लिमिट किसको बोलते हैं, इसको लोअर लिमिट, इसको अपर, इसको लोअर, इसको अपर। ये क्लास का जो होता है उसका पहले वाला लोअर लिमिट और बाद वाला अपर लिमिट, तो इसका लोअर लिमिट हो जाएगा टेन और इसका फिफ्टीन। तो यहाँ लिख देंगे पहले मीडियन क्लास मेरा कौन आया टेन से फिफ्टीन, और मेरा मॉडल क्लास आया, मॉडल क्लास आया मेरा fifteen to twenty. Now sum of lower limit, sum of lower limit हो जाएगा मेरा टेन प्लस फिफ्टीन ये हो जाएगा मेरा twenty five answer. Twenty five मेरा ये दोनों लोअर लिमिट का सम हो जाएगा। इसी तरह बनाना था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।